Hello everyone, welcome to GK by Jyoti ma'am. Friends, आज की ये जो हमारी Haryana gk MCQ सीरीज जो हमने स्टार्ट की हुई है 1100 क्वेश्चन की, उसकी एट्थ वीडियो है। इससे पहले मैं आपको सात वीडियो प्रोवाइड करवा चुकी हूँ। अगर आपने वो सात वीडियो नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन सात वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि मैंने इन जो ये मैं एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट की हुई है इसकी मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप स्टार्टिंग से उन वीडियो को देख सकते हैं। आज की ये हमारी एट्थ वीडियो है। ज़्यादा टाइम ना गवाते हुए हम आज की वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए, जो हमारा क्वेश्चन है 238, इससे पहले हम 237 क्वेश्चनों को अपना कवर कर चुके हैं और यहाँ पर हम लगभग 1100 क्वेश्चनों को यहाँ पर कवर करने का काम करेंगे इस सीरीज में, और जिसमें हार्ड क्वेश्चन भी रहेंगे, नॉर्मल क्वेश्चन भी रहेंगे और लो क्वेश्चन भी रहेंगे। तो यहाँ पर तीनों तरह के क्वेश्चन रहेंगे, तो आपको ध्यान रखना है। अब देखिए, अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सब नेक्स्ट तो क्या है, सबसे पहला ही क्वेश्चन है हमारा 238, निम्न में से कौन सा नेता हरियाणा के मुख्यमंत्री प्लस उप मुख्यमंत्री के पद पर रह चुका है? तो यहाँ पर पूछा गया कि ऐसा कौन सा नेता है जो उप मुख्यमंत्री भी रहा है और मुख्यमंत्री भी रहा है, तो वो हमारे मास्टर हुकम सिंह हो जाएगा। इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, मास्टर हुकम सिंह इसका आंसर हो जाएगा। गुलजारी लाल नंदा यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया है। गुलजारी लाल नंदा जी वो व्यक्ति थे जिन्होंने कुरुक्षेत्र के विकास के लिए अपने क्या किए थे, बहुत ज़्यादा प्रयास किए थे, तो ये भी आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हरियाणा में शुगर सिटी किसे कहा जाता है? अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हरियाणा में शुगर सिटी किसे कहा जाता है, तो हरियाणा में जो शुगर सिटी है वो हमारे पलवल को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, राज्य पुनर्गठन आयोग ने अपनी रिपोर्ट पेश कब की थी? तो जो ये हमारा राज्य पुनर्गठन आयोग है, इन्होंने जो अपनी रिपोर्ट पेश की थी वो 1956 में की थी। और जो ये यह आयोग है, इसमें जो कब बना था, ये वर्ष 1953 में बना था। और इसमें जो है तीन व्यक्ति थे, जिनमें से एक प्रमुख था जिसका नाम है जे सी शाह। तो इसका नाम राज्य पुनर्गठन आयोग भी आ सकता है और या फिर जे सी शाह आयोग भी आ सकता है, तो ये आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से किस व्यक्ति को सरस्वती नदी के पुनर्जीवन के लिए पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ये देखिए, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा। तो जो ये हमारे दर्शन लाल जैन जी है, इन्हें क्या है, जो हमारी सरस्वती नदी है उसके पुनर्जीवन के लिए पद्म भूषण अवार्ड से क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है। इनका नाम दर्शन लाल जैन है। इनका जो संबंध है वो यमुनानगर से है, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिल को हरियाणा की दूसरी भाषा की मान्यता किस वर्ष मिली तो मिली थी? तो जो ये हमारी तमिल है, तमिल को जो हमारी दूसरी भाषा का दर्जा दिया गया था वो बंसीलाल जी के समय में दिया गया था। और कब दिया गया था, वर्ष 1969 में दिया गया था। लेकिन आपको अब ध्यान रख लेना है, जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा की एट प्रेजेंट में जो दूसरी भाषा है उसका जो दर्जा दिया गया वो पंजाबी को दिया गया है। तो वो दर्जा कब दिया गया था, तो वो दर्जा दिया गया था वर्ष 2010 में वो दर्जा दिया गया था। और उस जब ये दर्जा दिया गया था उस समय पर हमारे जो सीएम हुआ करते थे वो कौन हुआ करते थे? भूपेंद्र सिंह हुड्डा हुआ करते थे। तो ये आपको ध्यान रख लेना है, ये दोनों आपको ध्यान रख लेना है। 2010 में पंजाबी को दूसरी भाषा का दर्जा दे दिया गया था, लेकिन जो बंसीलाल जी हैं उनके समय पे जो हरियाणा है, हरियाणा की जो सेकंड लैंग्वेज थी ऑफिशियल वाली, उसका दर्जा किसे दिया गया था? तमिल भाषा को दिया गया था, जो कि 1969 में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, गन्ना इनमें से कौन सी फसल है? तो देखिए जो हमारा गन्ना है वो हमारी खरीफ की फसल है, तो ये इजी सा क्वेश्चन है और आप सभी जो है एक फार्मर की फैमिली से बिलोंग करते हैं तो आपको पता ही होगा जो गन्ना है वो हमारी किस चीज़ की फसल है, खरीफ की फसल है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विश्व मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड लेबर डे यहाँ पर पूछा गया, तो जो ये हमारा वर्ल्ड लेबर डे है ये फर्स्ट मई को मनाया जाता है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, न्यू कैंसर इंस्टीट्यूट हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो हमारा न्यू कैंसर इंस्टीट्यूट है ये इसका जो आंसर हो जाएगा वो झज्जर हो जाएगा। यहाँ पर मैंने टिक नहीं कर रखा है, लेकिन आपने ध्यान रख लेना है। जो ये हमारा न्यू कैंसर इंस्टीट्यूट है ये हमारे बाढ़सा गांव झज्जर में है। इसकी जो नींव रखी गई थी वो वर्ष 2012 में रखी गई थी और यह कंप्लीट कब हुआ था? यह कंप्लीट हुआ था 18 दिसंबर 2018 को। और यह प्रदेश में क्या है, सबसे बड़ा कैंसर इंस्टीट्यूट है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है कहाँ पर हमारे बाढ़सा गांव झज्जर में है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हरियाणा में लौह एवं रक्त नीति का इस्तेमाल निम्न में से किसने करा था? तो जो ये हमारी लौह और रक्त की नीति है इसका जो निर्माण करा था वो बलबन ने करा था, ये आपने ध्यान रख लेना है। इसे आयरन एंड बर्ड पॉलिसी भी बोला जाता है। ये जो मेवात में जो मेवात एरिया था वहाँ पर जो मेवाती लोग थे उनको नष्ट करने के लिए जो है बलबन ने इस नीति को अपनाया था, ये भी आपने ध्यान रखना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से पंजाब केसरी कौन है? तो जो ये ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पर Lala Lajpat Rai, Pandit Neki Ram Sharma, Mahatma Gandhi and none of these. तो ये आपको ध्यान रख लेना है। जो हमारा पंजाब केसरी है वो किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय जी को कहा जाता है। आपको ये भी ध्यान रख लेना है, पंजाब केसरी लाला लाजपत राय जी को कहा जाता है और जो हरियाणा केसरी है वो पंडित नेकी राम शर्मा जी को कहा जाता है। और जो महात्मा गांधी है उन्होंने उनको जो अंग्रेज हैं उन्होंने एक उपाधि दी थी जिसे बोला जाता है केसर ए हिंद। तो ये तीनों बातें आपको ध्यान रख लेनी है। पंजाब केसरी हमारे लाला लाजपत राय जी हो जाएंगे, हरियाणा केसरी हमारे पंडित नेकीराम शर्मा जी हो जाएंगे और जो हमारी केसर ए हिंद की जो उपाधि दी गई थी अंग्रेजों के द्वारा वो किसे दी गई थी? महात्मा गांधी जी को दी गई थी। तो ये आपने ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा में बुढ़ापा पेंशन योजना किस वर्ष लागू हुई थी? तो देखिए ये जो हमारी बुढ़ापा पेंशन योजना जो अब बढ़कर लगभग ढाई हजार रुपये हो चुकी है, इसकी जो स्टार्टिंग है ना वो स्टार्टिंग में जब ये स्टार्ट की गई थी उस समय सौ रुपये दिए जाते थे। और ये किसके समय में स्टार्ट की गई थी? देवीलाल के समय में स्टार्ट की गई थी। और यह कब स्टार्ट की गई थी? क्वेश्चन में यही पूछा गया कि किस वर्ष लागू की गई थी, तो यह 1987 में क्या की गई थी, लागू की गई थी। स्टार्टिंग में सौ रुपये दिए जाते थे, लेकिन अब बढ़ते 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 मोदी जी के टाइम में ये कितने हो चुके हैं, लगभग ढाई हजार रुपये हो चुके हैं। तो ये आपको ध्यान रख लेना है।
विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? तो जो ये हमारा विश्व खाद्य दिवस है ये 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, पृथ्वीराज चौहान का किला हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? तो देखिए जो हमारे पृथ्वीराज चौहान जी है, आपको पता होगा इनकी जो है मोहम्मद गोरी के साथ क्या हुई थी, लड़ाइयाँ हुई थी। इनकी टोटल दो लड़ाइयाँ हुई थी मोहम्मद गोरी के साथ, एक हुई, एक हुई थी करनाल के तराइन में हुई थी ये लड़ाइयाँ, एक हुई थी हमारी तराइन की फर्स्ट लड़ाई लड़ाई जो कि ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुई थी, एक हुई थी हमारी तराइन की दूसरी लड़ाई जो कि ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुई थी। नोटिफिकेशन तो ये आपको दोनों ध्यान रख लेनी है। फर्स्ट वाली में पृथ्वीराज चौहान की क्या हो जाती है, जीत हो जाती है, लेकिन जो सेकंड वाली लड़ाई होती है उसमें क्या होता है, पृथ्वीराज चौहान की क्या होती है, हार हो जाती है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। ये इससे रिलेटेड क्वेश्चन था तो मैंने यहाँ पर आपको बता दिया है। तो यहाँ पर पूछा गया कि हरियाणा में इनका किला कहाँ पर स्थित है, तो यहाँ पर इनका किला जो है वो हांसी में भी स्थित है और तरावड़ी में भी स्थित है। तो ये हमारा जो आंसर हो जाएगा वो दोनों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वीराज रासो को किसने पूरा किया? देखिए आपने ध्यान रख लेना है, जो है ये पृथ्वीराज रासो है ये एक बुक है जो कि चंद्रबरदाई के द्वारा लिखी गई थी। लेकिन क्या होता है, जो चंद्रबरदाई है, मोहम्मद गोरी क्या है, पृथ्वीराज चौहान को और चंद्रबरदाई को क्या कर लेता है, अपने साथ बंदी बनाकर लेकर चला जाता है। तो क्या होता है, जो ये पृथ्वीराज रासो बुक लिख रहे थे चंद्रबरदाई, तो वो बीच में ही रह जाती है। तो फिर जो चंद्रबरदाई के जो बेटे हैं जलहन, यहाँ पर कलहन अलग है और जलहन अलग है। तो यहाँ पर जो जलहन है ये चंद्रबरदाई का बेटा है, ये क्या करता है, जो पृथ्वीराज रासो जो पुस्तक है हमारी उसको क्या करता है, कंप्लीट करता है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हरियाणा में मारुति का कारखाना कहाँ पर स्थित है? तो जो ये हमारा मारुति का कारखाना है ये हमारे मानेसर में स्थित है। और मानेसर हमारा कौन से जिले में आता है, हमारा गुरुग्राम में आता है। साथ के साथ आपको ये ध्यान रख लेना है, जो मानेसर है वो हरियाणा का ग्यारहवां नगर निगम बना बन गया है। और जो मानेसर है वो हरियाणा का चौबीसवां पुलिस जिला है, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। तेईसवां पुलिस जिला हमारा हांसी है और चौबीसवां पुलिस जिला हमारा मानेसर है। और जो मानेसर वो ग्यारहवां नगर निगम भी बन चुका है, तो ये आपने ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, देखिए अब आएंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और जो बहुत अच्छी एक्सप्लेनेशन के साथ यहाँ पर आएंगे। तो ये आपने अच्छे से देखनी है वीडियो, अच्छे से समझनी है और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करनी है, क्योंकि जो मैं पहले वीडियो डालती थी उन पे लगभग 200 से 300 व्यू आ जाते थे और ज़्यादा से ज़्यादा 25 से 30 लाइक आ जाते थे। लेकिन अब क्या है, मैं जैसे मैंने तीन से चार महीनों के बाद ये वीडियो डालना दोबारा से स्टार्ट किया तो क्या हो रहा है, लगभग 100 व्यू भी नहीं पहुंच पा रहे हैं और लाइक तो बस 10 ही रहते हैं, 10 से कम ही रहते हैं। तो आपने ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर करना है ताकि उन्हें पता चल जाए कि चैनल पर दोबारा से जो है कंटिन्यूटी हो चुकी है। तो आ, अब हम आगे बढ़ते हैं। बस आपसे रिक्वेस्ट है, लास्ट टाइम रिक्वेस्ट कर रही हूँ मैं आपसे, आपने वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और अगर आप वीडियो को देखने लगे तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक पूरा देखना है, वो भी इंटरेस्ट के साथ, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको ना बेस्ट से बेस्ट कंटेंट देने की कोशिश करती हूँ।
अब हम जो है नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 253, स्वांग प्रथा का जनक किसे माना जाता है? तो देखिए स्वांग को सांग भी बोला जाता है, तो ये जो सांग प्रथा है इसका जो जनक है वो किसे माना जाता है? वो किशन लाल भाट को माना जाता है, जो कि मेरठ से इनका क्या है, जन्म है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हरियाणा का पहला हिंदी समाचार पत्र कौन सा था? तो देखिए ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जाए कि हरियाणा का पहला हिंदी समाचार पत्र कौन सा था, तो ये था हमारा जैन प्रकाश। ये आपको ध्यान रख लेना है। ये जो जैन प्रकाश हमारा समाचार पत्र था यह अठारह सौ पिचासी ईस्वी में क्या हुआ था, इसका संचालन हुआ था। इसका जो संचालन किया था वो जियालाल जैन जी ने किया था, या गुरुग्राम से निकाला जाता था। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं जाट समाचार। तो जो ये हमारा जाट समाचार है यह 1889 में निकाला गया था, बाबू कन्हैया लाल जी के द्वारा गुरुग्राम से निकाला गया था। और जो ये हमारा हरियाणा तिलक है यह उर्दू भाषा की प्रथम साप्ताहिक पत्रिका थी जो कि 1923 में निकाली गई थी पंडित श्री राम शर्मा जी के द्वारा। और जो ये हमारे पंडित श्री राम शर्मा जी हैं इन्हें क्या बोला जाता है, grand old man of Haryana बोला जाता है। तो ये यहाँ पर तीन ऑप्शन है, जैन प्रकाश, जाट समाचार, हरियाणा तिलक, तिलक और दैनिक प्रकाश। तो ये आपको मैंने जो है इसका आंसर तो हो जाएगा जैन प्रकाश। ये जियालाल जैन जी के द्वारा अठारह सौ पिचासी में गुरुग्राम से निकाला गया था। इसके साथ साथ आपको ये दो ऑप्शन भी ध्यान रख लेने हैं जो कि जाट समाचार है और हरियाणा तिलक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, डैश को हरियाणा के प्रथम सांगी होने का श्रेय दिया जाता है। तो देखिए यही यही क्वेश्चन हमें ना इसी वीडियो में एक क्वेश्चन को छोड़कर उससे पहले कर चुके हैं। वहाँ पर बस मैंने आपको सिंपल बताया कि जो हरियाणा में सांग परंपरा शुरू करने का श्रेय वो किसे दिया जाता है, तो किशन लाल भाट को दिया जाता है जो कि मेरठ से थे। तो अब मैं देखिए यहाँ पर ना आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करती हूँ। हरियाणा का जो राजकीय नृत्य है वो कौन सा है, हमारा स्वांग है। जो स्वांग है, स्वांग का अर्थ होता है भेष भरना या फिर नकल करना। जो सांग है वो किस किस चीज़ का मिश्रण है, तो सांग जो है संगीत का मिश्रण है, नौटंकी, तमाशा, रागनी, वाक मिश्रण। तो इन चार पांच चीज़ों को मिलाकर क्या बनता है, सांग बनता है। दस बारह व्यक्तियों का ये समूह होता है। इसमें जो लकड़ी के तख्तों पर ये किया जाता है और जो ये लकड़ी के तख्ते होते हैं इसकी जो लंबाई होती है वो साढ़े तीन मीटर की इसकी लंबाई होती है। इसकी जो शुरुआत की जाती है वो देवी भवानी के जो प्रशंसनीय गीत है उनको गाकर की जाती है। अगर हम एकल सांग की प्रस्तुति की बात करें, मान लीजिए दस बारह व्यक्ति मिलकर एक ही सांग करे तो उस सांग को करने में कम से कम कितना टाइम लगता है, पाँच से छः घंटे लगते हैं। लेकिन आज कल जो ये हमारा स्वांग परंपरा है ये धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है, क्योंकि जो व्यक्ति है उनके पास टाइम ही नहीं रहा, तो वो पाँच से छः घंटे एक सांग देखने में नहीं निकालेंगे। तो अब हमने क्या किया है, संगीत को हमने देखिए जो ये हमारा संगीत है, संगीत को हमने अलग निकाल लिया, नौटंकी को अलग निकाल लिया, तमाशे को अलग निकाल लिया, रागनी को अलग निकाल लिया और वाक मिश्रण को हमने अलग निकाल लिया है। और जब भी हमारा जो मन है सैड होता है तो हम क्या कर लेते हैं, थोड़े बहुत सॉन्ग सुन लेते हैं। अगर हमें कोई कॉमेडी वगैरह करनी हो या फिर करना हो कुछ तो हम नौटंकी देख लेते हैं, या तमाशा भी हम देख लेते हैं, जैसे रागनी भी हम सुन लेते हैं, क्योंकि रागनी जो है वो थोड़े से दस से बारह मिनट की हो जाती है और वाक मिश्रण। तो इन चीज़ों को हमने अब है ना अलग अलग कर दिया है। अब हमारे पास टाइम नहीं रहा है तो अब हम पाँच से छः घंटे एक ही जगह बैठकर एक ही चीज़ को नहीं देख सकते। एक तो हमारे पास टाइम नहीं रहा है, सेकंड हमारा हमें अब पेशेंस भी नहीं रहा है। ये भी आपने देखा होगा, अगर आपने यूट्यूब पर अब कभी खोला हो, यूट्यूब खोल के अगर आपने गाने सुनने की कोशिश की हो तो वहाँ पर जो ऐड आती है, जो पाँच मिनट की ऐड आती है, उसको भी हम ये सोचते हैं कि हाँ ये कब स्किप होगी। तो अब टाइम ही नहीं रहा हमारे पास और सेकंड हमें पेशेंस भी नहीं रहा। तो ये आपने ध्यान रख लेना है, जो हमारा स्वांग परंपरा है वो धीरे धीरे हरियाणा से क्या होती जा रही है, समाप्त होती जा रही है और इसे हरियाणा का राजकीय नृत्य बोला जाता है। इसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रख लेना है, जो एकल सांग की प्रस्तुति है वो मैंने बताया आपको पाँच से छः घंटे की होती है। हरियाणा में लोक रंगमंच का पितामह किसे कहा जाता है? अली बख्श को कहा जाता है। और अली बख्श ऐसा व्यक्ति था जो अपने सांग से क्या करता था, जो सांग करता था उससे जो पैसे इकट्ठे होते थे उसमें क्या किया उन्होंने, रेवाड़ी में घंटेश्वर मंदिर है उसका क्या करवाया है, निर्माण करवाया है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है एग्जाम में, तो ये आपको ध्यान रख लेना है। जो अली बख्श है, अली बख्श को लोक रंगमंच का पितामह कहा जाता है। और जो हमारे किशन लाल भाट जी हैं उसे क्या कहा जाता है, स्वांग परंपरा का जनक कहा जाता है। तो ये आपने ध्यान रख लेना है, ये स्वांग परंपरा से या फिर स्वांग से रिलेटेड हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पंडित नेकीराम शर्मा जी ने भिवानी से डैश की शुरुआत की थी। तो जो ये हमारे पंडित नेकीराम शर्मा जी हैं, इन्होंने किस चीज़ की शुरुआत की थी, वो भी भिवानी से। तो इन्होंने संदेश जो है उसकी शुरुआत की थी। जो संदेश है वो एक क्या था, अखबार था। तो ये आपको ध्यान रख लेना। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, जो हमारा यहाँ पर ऑप्शन दिया गया जाट गजट, तो जो ये हमारा जाट गजट है यह 1916 में उर्दू भाषा का ये क्या था, साप्ताहिक अखबार था, जो कि रोहतक से चौधरी छोटू राम जी के द्वारा निकाला गया था। और जो जो चौधरी छोटू पाल जी हैं, छोटू राम जी हैं, इनका जो रियल का नेम था वो क्या था, रिचपाल था। हरियाणा का प्रथम दैनिक अखबार कौन सा था, हरिभूमि था। तो ये भी आपको ध्यान रख लेना है। और जो ये हरिभूमि था ये किसके द्वारा निकाला गया था, कैप्टन अभिमन्यु के द्वारा निकाला गया था। कहाँ से निकाला गया था, रोहतक से निकाला गया था। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का एकमात्र हिल स्टेशन है। तो देखिए जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा में जो शिवालिक की पहाड़ियाँ वो तीन जिलों में है, एक हमारी पंचकुला में, एक हमारी यमुनानगर में और एक हमारी अम्बाला में। और यहाँ पर पूछा गया कि हरियाणा का सिर्फ एक ही हिल स्टेशन है, वो कहाँ पर है, तो वो हमारा मोरनी हिल्स में है, जो कि पंचकुला में ये आती हैं। और मोरनी हिल्स का नाम मोरनी इसलिए पड़ा है क्योंकि यहाँ पर जो मोरनी नाम के एक क्या रहती थी, रानी रहती थी, तो इसलिए इसका नाम क्या पड़ा है, मोरनी हिल्स पड़ा है।
अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र के डैश प्रतिशत क्षेत्र पर हरियाणा का गठन हुआ है। तो ये आपको ध्यान रख लेना, वो हुआ है एक पॉइंट तीन परसेंट हिस्से पर। देखिए जो हमारे हरियाणा की जनसंख्या है, कब जनसंख्या कितनी थी? दो लाख तिरपन हजार इक्यावन हजार चार सौ बैसठ, यानी कि दो तिरपन इक्यावन चार सौ बैसठ यहाँ पर हमारी जो हरियाणा की कुल जनसंख्या रही थी जो, और ये भारत की कुल जनसंख्या का कितना था? दो पॉइंट जीरो नौ परसेंट था। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, डैश नदी को दिल्ली में नजफगढ़ नाला भी कहा जाता है। तो देखिए ये हमारा नदियों से रिलेटेड क्वेश्चन है और नदियों से रिलेटेड क्वेश्चन आपने ना बहुत अच्छे से करके जाने हैं। एक हमारा नदियों से रिलेटेड, एक हमारा नेशनल हाईवे से रिलेटेड और एक ये जो हमारे डिपार्टमेंट होते हैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपने बहुत अच्छे से करके जाने हैं अपने एग्जाम में, क्योंकि इनमें से ना कम से कम दो से तीन क्वेश्चन बार बार पुट किए जाते हैं एग्जाम में। तो ये मैंने मैंने आपसे एडवाइस दिया, तो ये आपने ज़रूर करके जाना है। यहाँ पर पूछा गया है कि दिल्ली में नजफगढ़ नाला किस नदी को कहा जाता है? तो ये साहिबी नदी को कहा जाता है। जो साहिबी नदी है इसका जो दूसरा नाम है वो दृश्यवती है, साबी नदी है और नाला नंबर आठ है। और इसका जो नाम साहिबी पड़ा है वो इस वजह से पड़ा है, बोला जाता है पुराणों में, कथाओं में, इसकी जो सहायक नदियाँ थी उनकी जो संख्या थी वो कितनी थी? सौ थी। तो ये सौ इसकी सहायक नदियों की संख्या होने की वजह से इसे क्या बोला जाता है? साहिबी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हरियाणा के स्टेट इलेक्शन कमीशन का गठन कब हुआ था? यानी कि जो राज्य निर्वाचन आयोग है हमारा, इसका गठन कब हुआ था? तो इसका गठन हुआ था हमारा उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में। देखिए जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा में क्या होता है? त्रिस्तरीय चुनाव होता है। इसको कब स्टार्ट किया गया था त्रिस्तरीय चुनाव को? तो इसको स्टार्ट किया गया था बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। उस समय पे हमारे जो सीएम थे वो भजन लाल जी थे। देखिए सबसे नीचे स्तर जो होता है वो हमारा गांव होता है। जैसे हम सभी क्या है, गांव में रह रहे होते हैं। गांव के बाद फिर क्या आता है? ब्लॉक आता है। ब्लॉक को क्या बोला जाता है? मध्य स्तर बोला जाता है। और ब्लॉक के बाद फिर क्या आता है? हमारा जिला आता है। तो जिला को क्या बोला जाता है? उच्च स्तर बोला जाता है। तो ये हमारा जो राज्य निर्वाचन आयोग है इसका जो गठन किया गया था वो नाइनटीन नाइन्टी थ्री को किया गया था। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन रह गया बीच में। देखिए अब हम आगे बढ़ते हैं, हरियाणा के राज्य विधानसभा के स्पीकर पद पर कौन सी महिला नियुक्त हुई थी? तो ये देखिए आप सभी को पता है जो हमारी श्रीमती छन्नो देवी जी थी वो पहले क्या है, पंजाब विधानसभा में क्या हुआ करती थी, स्पीकर हुआ करती थी। और जब ये पंजाब विधानसभा में स्पीकर हुआ करती थी तो इन्हें जब हमारा हरियाणा एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को पंजाब से अलग कर दिया जाता है भाषा के आधार पर, तो क्या करते हैं जो ये श्रीमती छन्नो देवी जी हैं इन्हें क्या कर दिया जाता है, हरियाणा राज्य विधानसभा की स्पीकर बना दिया जाता है फर्स्ट। तो ये आपको ध्यान रख लेना, श्रीमती छन्नो देवी जी जो है ये जगाधरी से क्या थी, एमएलए थी। भारत में किसी भी राज्य की ये प्रथम महिला स्पीकर रही है और इन्होंने इनकी जो प्रथम विधानसभा है वो फर्स्ट नवंबर 1966 में हुई थी और इन्होंने प्रथम बैठक कब ली थी, छः दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ में ली थी। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं।
ये भी देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हरियाणा में विधानसभा की कुल सीटें कितनी है? देखिए अगर हम वर्तमान की बात करें तो हमारा हरियाणा है, हरियाणा में जो विधानसभा की जो कुल सीटें हैं उनकी संख्या कितनी है? नब्बे है। लेकिन देखिए आपको एक क्राइटेरिया समझना है, आरक्षित, तो यहाँ पर ई की मात्रा और आएगी। तो देखिए जो हम आपको ना एक क्राइटेरिया समझना है, यहाँ पर देखिए मैंने वर्ष लिख रखा है, यहाँ पर मैंने विधानसभा लिख रखी है, यहाँ पर सीटें लिख रखी हैं, नॉर सामान्य सीटें कितनी थी और यहाँ पर मैंने आरक्षित सीटें लिख रखी हैं। देखिए जब हमारा हरियाणा का गठन हुआ था फर्स्ट नवंबर 1966 को, उस समय हमारे हरियाणा में फर्स्ट विधानसभा चल रही थी। जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ था फर्स्ट नवंबर 1966 को, फर्स्ट विधानसभा के समय टोटल सीटें कितनी थी हमारी? चौवन थी। चौवन में से जो है दस सीटें आरक्षित थी और जो हमारी सामान्य सीटें रह गई वो कितनी रह गई हमारी? चौवालीस सामान्य सीटें रह गई थी और दस हमारी आरक्षित सीटें रह गई थी। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। फिर क्या होता है, चौबीस मार्च, यहाँ पर चौबीस मार्च और आप ऐड कर सकते हैं, चौबीस मार्च उन्नीस सौ सड़सठ को क्या होता है, प्रथम आम चुनाव होते हैं हरियाणा में चौबीस मार्च उन्नीस सौ सड़सठ को। और उसमें कौन सी विधानसभा चल रही होती है? सेकंड विधानसभा चल रही होती है। तो सेकंड विधानसभा के समय हमारे हरियाणा में जो सीटों की संख्या है वो चौवन से बढ़ाकर कितनी कर दी जाती है? इक्यासी कर दी जाती है। और इन इक्यासी में से जो हमारी आरक्षित सीटें हैं उनकी संख्या कितनी कर दी जाती है? पंद्रह कर दी जाती है। और जब 24 मार्च उन्नीस सौ सतासठ के बाद, सतासठ के बाद अगर हम उसमें 10 वर्ष ऐड कर दे तो हमारा कितना बनता है? सतहत्तर बनता है। तो उन्नीस सौ सतहत्तर में क्या होता है, हमारी पांचवी लोकसभा चल रही होती है। तो पांचवी लोकसभा में जो हमारी एट प्रेजेंट विधानसभा की नब्बे सीटें हैं वो कितनी कर दी जाती है? उन्नीस सौ सतहत्तर में नब्बे कर दी जाती है। और उन नब्बे में से जो है सत्रह सीटें ऐसी हैं जो कि आरक्षित कर दी जाती हैं। हरियाणा में आपको पता होगा टोटल बाईस जिले हैं, उन बाईस जिलों में से सत्रह जिले ऐसे हैं जिसमें प्रत्येक जिले में क्या है अपनी एक एक आरक्षित सीट है। लेकिन पांच जिले हरियाणा में ऐसे हैं जिसमें कोई भी आरक्षित सीट नहीं है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है, हरियाणा में पांच जिले ऐसे हैं जिसमें कोई भी आरक्षित सीट नहीं है। और आपको ये ध्यान रख लेना है वर्ष 2026 में एक बार इसको इरेज कर देते हैं, दोबारा से लिखते हैं। तो देखिए जो हमारा वर्ष 2026 है इसमें क्या होएगा, दोबारा से परिसीमन आयोग बैठेगा। परिसीमन आयोग वो होता है जो कि ये निर्धारित करता है कि सीटों की संख्या कितनी होएगी आगे आने वाले टाइम में। तो जो वर्ष 2026 में एक हमारा परिसीमन आयोग बैठेगा और जब ये आयोग, आयोग बैठेगा तो इसने बोला है उस समय पे जो हमारी विद-, ये विधानसभा है इसकी जो सीटों की संख्या वो कितनी हो जाएगी, दो सौ छब्बीस हो जाएगी, ओ सॉरी एक सौ छब्बीस हो जाएगी, बोलने में मिस्टेक हो गई, लिखा तो एकदम राइट है मैंने। दो सीटों की संख्या वो कितनी हो जाएगी, एक सौ छब्बीस हो जाएगी। और इन एक सौ छब्बीस में से जो हमारी आरक्षित सीटें हैं वो कितनी हो जाएगी, एक मिनट, एक सौ पच्चीस लगभग हमारी जो है चौबीस सीटें क्या हो जाएंगी, चौबीस से पच्चीस सीटें हमारी क्या हो जाएंगी, आरक्षित हो जाएंगी। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। ये क्वेश्चन मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, उम्मीद करती हूँ ये क्वेश्चन अगर इन फ्यूचर आपके एग्जाम में आता है तो आप गलत नहीं करोगे। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद हरियाणा को डैश के साथ मिला दिया था। तो देखिए जो हमारा हरियाणा है, अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था उससे पहले जो हमारा हरियाणा है वो यूपी का एक पार्ट हुआ करता था और यूपी को उस टाइम पर उत्तर प्रदेश नहीं बोला जाता था, यह आगरा का पार्ट हुआ करता था। जो हमारा आगरा, हमारा हरियाणा है, आगरा का पार्ट हुआ करता था। लेकिन क्या होता है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में हम क्या करते हैं, अंग्रेजों के साथ क्या करते हैं, लड़ाइयाँ करते हैं। तो क्या होता है, जो हरियाणा है, हरियाणा को पंजाब में मिला दिया जाता है। तो वो कब मिलाया जाता है, तो वो फरवरी अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में मिलाया जाता है। तो कहाँ पर मिला दिया जाता है, हरियाणा को पंजाब में मिलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हरियाणा राजा हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी के रूप में डैश को अपनाया था। तो देखिए जो हालांकि थानेसर राजधानी स्थापित थी। तो देखिए जो आपको पता है राजा हर्षवर्धन है वो वर्धन वंश के सबसे शक्तिशाली शासक रहे हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। जो राजा हर्षवर्धन है इनकी जो फर्स्ट कैपिटल थी वो थानेसर थी, लेकिन क्या हुआ था, इनकी जो बहन है राज्यश्री, उनके जो हस्बैंड है ग्रहवर्मा, उनकी क्या कर दी गई थी, हत्या कर दी गई थी। हत्या करने के बाद इन्होंने क्या किया था, राज्यश्री के जो वो वहाँ पर जहाँ पर वो रह रही होती है कन्नौज में, यूपी में जो ये कन्नौज पड़ता है, तो उसको क्या कर लिया था इन्होंने, अपनी सेकंड राजधानी बना लिया था। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जननायक जनता पार्टी ने हरियाणा विधानसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में सीटें कितनी थी? तो ये क्वेश्चन पूछा गया है। जो हमारी जननायक जनता पार्टी है यानी कि जेजेपी, इसने हरियाणा विधानसभा में जो कि दो हज़ार उन्नीस में हुई थी, इसमें कितनी सीटें जीती थी? तो इसने टोटल दस सीटें जीती थी। चुनाव इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को हुआ था। इसका जो रिजल्ट है वो चौबीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को आया था। ये हमारी जो, जो दो हज़ार उन्नीस में विधानसभा हुई थी, ये हमारी चौदह, चौदहवीं, चौदहवीं विधानसभा हुई थी। बीजेपी की टोटल सीटें जो है चालीस थी और इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो सीटें थी वो इकतीस थी। जेजेपी की जो सीटें थी वो हमारी दस थी। और जो ये जेजेपी जनता है, जो, जो ये जेजेपी पार्टी है, इसने क्या है बीजेपी की सा-, बीजेपी के साथ गठबंधन करके क्या कर लिया था, अपनी सरकार बना ली थी। तो ये जो हमारी I N L D है यानी कि इंडियन नेशनल लोकदल, इसने एक जीती थी। और जो ये हमारी हरियाणा लोकहित पार्टी हलोपा जिसे बोला जाता है, इसने भी एक सीट जीती थी। और जो ये हमारी निर्दलीय है, इन्होंने क्या है सात सीटें जीती थी। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। हाँ, पहलवान श्री योगेश्वर दत्त और पूर्व भारतीय हॉकी कप्तान श्री संदीप सिंह हरियाणा के किस राजनीतिक पार्टी में शामिल हुए हैं? तो ये हमारी बीजेपी में शामिल हुए हैं, भारतीय जनता पार्टी। जो ये हमारे संदीप सिंह है, ये हमारे राज्य खेल मंत्री व युवा मामले इनके पास है। वर्तमान में ये पेवा से एमएलए है। इनका जो जन्म है वो शाहबाद में हुआ है। इनके ऊपर एक है ना फ़िल्म आई है दिलजीत दोसांझ की सुरमा, जो कि इसको डायरेक्ट किया है साद अली ने। मीडिया में फिल फिलकर सिंह से ने क्या किया जाता है, जाना जाता है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। जो हमारे संदीप सिंह है, इनके ऊपर इनके ऊपर क्या है, एक फ़िल्म आई है सुरमा, जो कि दिलजीत दोसांझ इसमें क्या कर रहे हैं, एक्टर का रोल प्ले कर रहे हैं। और हरियाणा में भी ऐसे बहुत सी फ़िल्में आई हैं, जैसे कि हवा सिंह फ़िल्म आएगी अभी। हवा सिंह फ़िल्म शायद आ चुकी है, पता नहीं आएगी। जो ये हवा सिंह फ़िल्म है, ये हमारी बॉक्सिंग पर आधारित होगी। और जो ये हमारी दंगल मूवी आई थी आमिर खान की, और भी बहुत सी मूवी आई है, जैसे नीरजा भनोट के ऊपर भी एक मूवी आई थी। और पंडित लक्ष्मीचंद भी एक मूवी आएगी यहाँ पर, तो ये आपको ध्यान रख लेना है। कुछ मूवी हैं जो किसी करेक्टर के ऊपर आएँगी। हरियाणा का पहला राज्य कवि कौन था? तो जो हमारा हरियाणा हरियाणा का पहला राज्य कवि जो है वो श्री उदय भानु हंस है। इनो इन्हों को उन्नीस सौ सड़सठ में यह दर्जा दिया गया था। इनका जो जन्म है वो दियारा दीन पनाह पाकिस्तान में हुआ था। इनकी जो मृत्यु है वो सोलह फरवरी 2019 को हिसार में हुई थी। रचनाएँ इन्होंने लिखी हैं दिशा में देश हरियाणा, बेड़ियों के डंग, संत और सिपाही, हंस मुक्तावली। और जो ये इनकी संत और सिपाही है ये गुरु तेग बहादुर जी के ऊपर है। गुरु तेग बहादुर जी ने क्या किया था? तेग बहादुर है या फिर गुरु गोविंद सिंह है? एक मिनट ध्यान आने दो। जो ये हमारे हाँ शायद जो ये संत सिपाही पुस्तक हमारी है गुरु तेग बहादुर जी के ऊपर ही है, क्योंकि इन्होंने क्या किया था, समाज में संत होने का किरदार भी निभाया था और सिपाही होने का किरदार भी निभाया था। जब इनके जो धर्म है उस पर क्या आ गया था, संकट आ गया था और इन्होंने अपनी राजधानी किसे बनाया था, लोहागढ़ को बनाया था। और जो ये लोहागढ़ है ये कहाँ पर है, यमुनानगर में है। और ये पूछा जाता है क्वेश्चन कि सिखों की राजधानी हरियाणा में कहाँ पर थी, तो वो हमारा लोहागढ़ गाँव हो जाएगा जो कि यमुनानगर में आता है। और जो ये हमारे श्री उदय भानु हंस इन्हें क्या बोला जाता है, रुबाई सम्राट कहा जाता है इन्हें, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, संस्कृत भाषा की पहली ऐतिहासिक काव्यकृति बाणभट्ट किसके द्वारा लिखी गई थी? तो जो ये हमारी बाणभट्ट है ये हर्षचरित के हर्षचरित्र के द्वारा हर्षचरित के द्वारा लिखी गई थी। सॉरी सॉरी गलती हो गई। जो ये हमारी हर्षचरित पुस्तक है ये बाणभट्ट जी के द्वारा लिखी गई थी। और जो ये हर्षवर्धन है इन्होंने क्या है, ये जो बाकी की तीन कृतियाँ रह गई हैं जैसे कि हमारा रत्नावली, प्रियदर्शिका और नागानंद, ये तीनों लिखी थी। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। हर्षचरित ने एक तो सॉरी बाणभट्ट ने एक तो हर्षचरित लिखी थी और एक कादम्बरी भी इन्होंने ही लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अल्ताफ हुसैन हाली महान उर्दू विद्वान का जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ था? तो इनका जो जन्म हुआ था आप सभी को पता है, इनका जन्म पानीपत में हुआ था। इनका जो जन्म है वो अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ था और इनकी जो मृत्यु है वो उन्नीस सौ चौदह में हुई थी।
जो ये साजिदा जैदी है, इनका जन्म भी कहाँ पर हुआ था? पानीपत में हुआ था। जो ये हमारे अल्ताफ़ हुसैन हाली है, इनकी जो रचनाएँ हैं वो है यादगार ए गालिब। इनके जो गुरु थे वो गुरु मिर्जा गालिब थे। हाली की दरगाह या फिर हाली झील या फिर हाली उर्दू साहित्य पुरस्कार इन्हीं के नाम पर दिया जाता है। और 1904 में अंग्रेजों ने इन्हें शमसूल उलेमा की क्या दी थी? उपाधि दी थी। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कालेसर नेशनल पार्क हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो जी ये हमारा कालेसर नेशनल पार्क है, ये हमारा यमुनानगर जिले में स्थित है। कालेश्वर महादेव मंदिर के कारण इसका नाम क्या पड़ा है? कालेसर पड़ा है। हरियाणा में सबसे बड़ा नेशनल पार्क है ये। इसको 2003 में नेशनल पार्क का दर्जा मिला था। यहाँ पर कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं? तो यहाँ पर लाल जंगली मुर्गा और भौंकने वाला हिरन पाया जाता है। साथ के साथ यहाँ पर साल के वृक्ष, कचनार के वृक्ष, खैर के वृक्ष, चीड़ के वृक्ष, देवदार के वृक्ष, ये भी यहाँ पर क्या पाए जाते हैं? पाए जाते हैं। और ये जो वन होते हैं ये क्या होते हैं? सदाबहार वन होते हैं। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। एक बार हम टाइम देख लेते हैं कितना हो गया है, लगभग अट्ठाईस मिनट हो चुकी हैं। हम एक पेज को और कवर करते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दो सौ इकहत्तर, हरियाणा की सीमा पंजाब और हिमाचल प्रदेश से डैश दिशा में लगती है। तो जो ये हमारा हरियाणा है, हरियाणा की जो सीमा पूछा गया वो पंजाब और हिमाचल प्रदेश से किस दिशा में लगती है? तो वो उत्तर दिशा में लगती है। और राजस्थान के साथ कौन सी दिशा में लगती है? दक्षिण दिशा में लगती है। शिवालिक पहाड़ियाँ हरियाणा के डैश में स्थित है। तो जो ये हमारी शिवालिक पहाड़ियाँ वो हरियाणा के उत्तर पूर्व में स्थित है, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में वैज्ञानिक उपकरण का सबसे बड़ा निर्माता कौन सा है? तो जो हमारा अंबाला है, अंबाला को साइंस सिटी बोला जाता है और इसे साइंस सिटी इसीलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, सबसे ज़्यादा वैज्ञानिक उपकरणों का निर्माण होता है, तो इसी वजह से इसे साइंस सिटी बोला जाता है इसे। और ये जो साइंस सिटी इसे बोला जाता है, यहाँ पर एक फेमस नगर है, उसकी वजह से इसे क्या बोला जाता है, साइंस सिटी बोला जाता है। और उस नगर का नाम है बबियाल नगर। सिलाई मशीन इसे, सिलाई मशीन यहाँ की फेमस है। मिक्सी सिटी से बोला जाता है। टोरेक्स दवाई यहाँ की फेमस है। और सुदर्शन कंपनी है जो टोजे, वो भी यहाँ की फेमस है। तो ये आपको ध्यान रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के प्रथम उर्दू राज्य कवि के रूप में किसे जाना जाता है? तो देखिए, अगर हमारा यहाँ पर क्वेश्चन होता कि हरियाणा का प्रथम राज्य कवि कौन है, तो अगर हमारा प्रथम राज्य कवि होता तो वो हो जाएगा श्री उदयभानु हंस। और अगर यहाँ पर पूछा गया कि उर्दू राज्य कवि कौन है, तो वो है हमारे श्री अनूप चंद अल्ताफ। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी ओपी सिंह द्वारा लिखित जिन ढूंढा तिन पाया नामक पुस्तक का उद्घाटन डैश के द्वारा किया गया था। तो ये एक पुस्तक है जिन्होंने ढूंढा उन्होंने पाया, जिन ढूंढा तिन पाया, इस लैंग्वेज में लिखी गई है। ये किसके द्वारा लिखी गई है? ओपी सिंह जी के द्वारा लिखी गई है। और जो ये ओपी सिंह जी है, ये क्या है, एक आईपीएस अधिकारी है। तो इसका जो उद्घाटन है वो किन्होंने किया था? तो इसका उद्घाटन हरियाणा के जो सीएम रहे हैं एट प्रेजेंट मनोहर लाल खट्टर जी, उन्होंने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विजय संकल्प रैली या फिर इसे बोला जाता है इको फ्रेंडली 2019 में पानी को पर्यावरण के अनुकूल तरीके से वितरित किया गया हरियाणा के किस जिले में की गई थी? तो यह एक ऐसी रैली थी जिसमें जो पानी है वो जो यूज एंड थ्रू वाले जो वो गिलास होते हैं उनमें न डालकर बल्कि मटकों में डालकर यहाँ पर पानी को स्टोर किया गया था, रखा गया था। तो इसे क्या बोला जाता है, इको फ्रेंडली बोला जाता है और ये रैली बोला जाता है। ये कहाँ पर आयोजित हुई थी? हमारी वर्ष 2019 में रोहतक में हमारी ये क्या हुई थी, आयोजित हुई थी। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, ये हमारा लास्ट का, आज का लास्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के शेक्सपियर के नाम से किसे जाना जाता है? तो जो हमारा हरियाणा का शेक्सपियर है वो किसे कहा जाता है? पंडित दीपचंद बहमन को कहा जाता है। इनका जो जन्म है वो सोनीपत के सेरीखांडा गांव में हुआ था। और यहाँ पर देखिए ऑप्शन में दिया गया है पंडित नेकीराम शर्मा, तो पंडित नेकीराम शर्मा को हरियाणा केसरी कहा जाता है। जो हमारे सुरेंद्र शर्मा है ये हमारे हास्य कवि हैं जो कि नांगल चौधरी महेंद्रगढ़ से आते हैं और इनकी एक टैग लाइन है, चार लाइना सुना रहा हूँ, सुना रहा हूँ। ये पता नहीं किस तरीके से बोलते हैं, अच्छे तरीके से बोलते हैं। तो ये बोलते हैं कि चार, इनकी जो टैग लाइन है, जब भी ये अपना शो स्टार्ट करते हैं तो ये सबसे पहले बोलते हैं कि चार लाइना सुना रहा सूं। तो ये इनकी टैगलाइन है, ये आपको ध्यान रख लेना है। नांगल चौधरी महेंद्रगढ़ से ये बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट हमारा जो ऑप्शन डी में दिया गया है पंडित चौरंगीनाथ, तो ये हरियाणा भाषा भा, हिंदी भाषा के क्या है, फर्स्ट साहित्यकार है। तो ये हमारी आज की वीडियो थी, उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। Thank you, धन्यवाद।